टीनी बैक इसका मतलब है परोमता ने फिर से अपनी पाक ही नहीं की ये लड़की हमेशा देर करवाती पृती भावी गाड़ी तयार ठीक है मदन तुम ये सारी बैक जंदर रख लो पुछ करके आते ही हम निकल जाले है कि आप आप शुलोचना दीदी तयार हो गई हो कुछ मदद नहीं बस तो परोमता जी आपकी पैकिंग हो ही गए है क्या करूं दी इसाए रही है वह तो क्या ने कि मैंने इसकी मदद कर दी वरना कल सुबह तक इसकी पैकिंग नहीं होती बस बस इतना क्रेडिट लेनी की जरुरत नहीं है ये मत भोलो इस बार हुमने जाने का प्लान मैंने बनाया क्यों दीदी हाँ ये बात तो सच है हाँ प्रिती जरा सुनना अमा जी आपको बुला रही है सब इंतिसाम हो गया ना बिल्कुल मदन ने जगा भी देख लिए क्यों मदन काम को अंजाम देने के लिए जगा ठीक है ना जी हाँ चारो तरफ जंगल ही जंगल है इंसान का तो वहाँ नाम निसान भी नहीं है और वो डाक बंगला बरसों से सुना पड़ा हुआ है हमें बिल्कुल ऐसी जगा चाहिए थी ये अंग्रेजों के जमाने का डाक बंगला है वहां लोग आसपास बठकते तक नहीं हैं और अफवाएं हैं कि वहां आत्माएं वास करती हैं तो चलो क्यों नहीं हम उनफाओं को सचसाबित करते वाह परोमीता वाह सफेट ड्रेस और गुंगुरू तुमने तो आत्मा बनने का पूरा इंतजाम कर लिया अच्छा मदन तुम्हारी उस आदमी हरिया से बात हो गई है ना हां भाया मेरी सारी बातें हो गई है वो उसी इलाके का है मैंने उसे एडवांस भी दे दिया है शाबाश मदन अब सारा पाप करेंगे हम और इल्जाम आएगा उसात्मा पर जोकी है ही नहीं अब जल्दी से सारा प्लाइन मुझे वापस बताओ हमारी गारी ठीक टाक बंगला के सामने जाकर खराब हो जाएगी अब जोड़ा इसे एक यह को जोड़ा है यह जोड़ा अब जोड़ा जोड़ा अब कि आओ गया एक जरागी एक नरागी है एक नरागी एक नरागी है हम देखना चाहिए कि क्या हो मदन लगता है भाईया गाड़ी में कुछ खराभी हो गई है अब इतनी सुंसान रोड पे इस्वक्त मेकेनिक भी कहा मिलेगा नहीं भाईया यहां पे एक डाक बंगला है अच्छा होगा कि हम लोग चल के बात करते हैं कहीं रहने का वेवस्था ह हो जाए कि को अरे भाई कोई है कोई है कोई है कोई है कोई है अ है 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 वो हमारी गाड़ी खराब हो गई है और आसपास के होटल भी ने रहने के लिए क्या हम आज की रात इस डाग मंगले में काट सकते हैं भाहिया इसे कुछ पैसे दो सिर्फ एक रात की बात है सुबा होता ही हम निगल जाएंगे ठीक है पर पर क्या आप लोगों की सुरक्षा की जिमेदारी मैं नहीं ले सकता सुरक्षा क्या यह आसपास कोई डाखवाखव है नहीं यह डाख खाना काफी समय से बंद पड़ा हुआ है और जो जगा काफी समय से बंद हो उस जगा पर अंजान शक्तियों का वास हो जाता है ठीक है भाई बस आप हम लोगों को सर चुपाने की जगा दे दीजी अपनी सुरक्षा का बिड़ा हम लोग खुद उठा लेंगे ठीक है भाई साब वो कुछ चाय नाश्टे के इंतजाम हो सकता यहां यहां कुछ नहीं मिल सकता पर हाँ इस जंगल के पीछे एक बाजार है आप लोगों की किस्मत अच्छी हुई तो वहां कोई दुकान खुली हुई मिल जाएगी ठीक है भाई मैं कुछ न कुछ बजार से लेकर आता हूं वेको मैं भी चलता हूं तुम्हारे साथ इसकी कोई पैसे तो ले दे जाओ एक मिल भाईया मैं मैं देता हूं कि अच्छा सुनो और वो सामान भी लेकर आए जी बहुत है कि हम गाड़ी से सम्मान ले आते हैं हाँ अ क्रुम्हारी। भाई ovा निक्षा सत्या मैं उत्या माई आए ओड़ी आहरा है घुम्हारक्ते हैँ आए फिर विछ प्रम dir शकते ह के वागर का भी भाईवा य। ने रहा है फुम्हार क्लित एए भी घुम्हारण क कता है इस जंगल मैं पाऊटर भीषा त्सम्हार नहीं झाल भूम्द्न का बच्छ जहार? वेश्य ही? त रूम बच्छ। Ö ok कर दो है? बन्स के लितक atक अमय कि अगसा आतुर स्टू है गुँ़ में, आएल सेयुछान जो और फुजएु जो वड़ार, का याले रार एक्रत, एक रहनान। एक रर एक Więq यह खुरसी ऐसे हील क्यों रही है अब हवा से होगा पीती नहीं पुशकार है यह तो ऐसे हील रही है जैसे इस पर कोई बैठा हो हाँ शाहिद इस पर को इस आदमी बैठा है जो हो शाहिद हम लोग को दिखाए नहीं तेरा प्रीज रागा ऐसी बाते मत करो मुझे बहुत डर लगता है एक तो यहां पर लाइट्स भी नहीं है अब भैसा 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 भी लाइट्स कब तक आजाएगी वप्राहएब जएदा भीजाएब भी है आम मैब भीज़ गुख लेगा गागा एड़ सुगां आजाएब तक रिपाईब तक तक एम खराएबर को अविगाएब भीज़िस नहीं है नहीं है वागएब भीज़िघ दूब वड़ाएब को फराएब टूबर है बहुड़िस् किया रहे बंगला कम सिखम सौसाल पुराना तो होगा ना आलत देखकर तो यह लगता है कि अब यहां पर तो सारी कम रेखोले है यहां पर तो सारी कम रेखोले है सिर्फ यही कमरा बन क्यों है क्योंकि इस कमरे में मेरी मालकी का सामान पड़ा हुआ है आखे ऐसा है क्या इस कमरे में यह जानने की ना तो तुम्हें जरूरत है और ना ही कभी जानने की कोशिश करना यही जरूरत है कर दो कर दो दो, कर दो आपता है और अज हम पर दोग कर दो दो जुड़ से जब कि दो उर्वाराइब एूपी, मैं धे लुड़ कि दे सेला है. ींग ऐ वे कि एला चाहए कि एला है बनावए विरो जब कि एला है, बनाव कि एला है. झाल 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 यहां पर तो कोई नहीं है लगता है वाके में ही मेरे कान बज रहे थे लेकिन गुम्रू की आवास तो कितनी साफ सुनाई दे रही थी मुझे तो बहुत जोरों की भूक लगी है मेरे पेट में ते चुहे कबड़ी खेल रहे हैं यहां पर कोई स्टोफ भी नहीं है वरना नाश्ता तो बना लेते हैं मेरा स्टोफ यहां स्टोफ है यहां यहां नीचे एक तहकाना है तहकाना है हां तहकाना वैसे नीचे कोई पुरानी चीजय पड़ी है और वहां आपको स्टोफ ही मिल जाएगी अरे वाँ चलो चल की लिए आते हैं चलो इस इस मदन की तुम्हें खटिया खड़ी कर दूँगा उसकी वज़े से हमारा पुरा प्लाइन डिले हो गया और तुम्हारा वो वो गुंगरू पहन कर चलना भी बेकार गया मेरा गुंगरू पहन कर चलना हाँ कल रात को तुम्हारा वो गुंगरू पहन कर चलना सुनकर तो मेरे पसी ने छूड़ गये थे ऐसा लगा था कि सच्मूच के आत्मा तो नहीं आ गए रागव कल रात मैंने कोई गुंगरू नहीं पहने थे क्या यह तुम क्या कह रही हो इन अगर तुम सो गए थे तो कल यहां गुंगुरु पैनकर कौन गुम रहा था राखव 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 सच में यहां कोई आत्मा तो नहीं है नहीं नहीं वो शायद मेरा वहम होगा खर मैं एक काम करता मदन को ढूंड के आता हूं जल्दी आना यह बहुत कहा है यह यह मदन कहा रहे गया उसकी वज़े से सारा प्लान तो गुंगुल के आवाज परोमिता यहां केसे मेरा बेह मुझा के हुंगुल खुंगुल के लाजु खुछुल के लाजुब। के लाजुब। बाल बालों हमेले का लाजुव। झाल वो झाल आप अजदी कиком एा ि कि लोनमा चार मान तुण कर ले? कौन है वहां कौन है यह दर्वाजा अपने आप किसे बंद हो गया कौन है कौन है यहां पर सुलोचना दिदी सुलोचना दिदी मैं यहां बंद हो गई हूँ यह तो वही घुंग्रों की आवाजे हैं कौन है कुई है यहां पर कौन है क्या हुआ वो स्टोब जल नहीं रहा है क्या कोई बात नहीं चलो हम कुछ और इंतिजाम करते हैं चलो अे सम्सक्राइब जे डिया किया है झाल झाल मुझे तो बहुत फिक्र हो रही है मदन तो पहले से ही गायद था और अब ये रागव अभी तक लॉट कर नहीं आया उसका फोन भी अन्रीजबिल आ रहा है यहाँ पे नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है नहीं शायद मेकैने के तलाश में यदर उदर बटक रहा होगा मैं उसे देख कर आता हूँ पुशकर तुम मच जाओ ये ठीक कह रही है इस जंगली इलाके में रात मौत बन के आती है सुभा ढूंड लेना क्या हमें अब इस बंगले में एक रात और रुखना पड़ेगा नहीं आप लोग अराम कीजिए मैं आसपास पता करके आता हूँ पुशकर रहने दो ना पुशकर बहुत रात हो चुकी है कल सुबह देख लेंगे मुझे जाने दो प्रीती वैसे भी चिंतावे मुझे पूरी रात नीन नहीं आएगी पुशकर प्लीज मैं प्लीज थोड़ी देर में आता हूँ प्लीज मरेगा ये भी मरेगा सुनिए कौन लडगी है सुनिए पुशकर अरो में तब तुम क्या हुआ तुम इतने परेशान क्यों लग रहे हो नहीं वो वो मैंने अभी अभी किसी को यहां सफेड ड्रस में देखा तुमने किसी आत्मा को देखा ये मजाग का वर्त नहीं है परो मिता मैं सच कह रहा हूँ मैंने अभी भी किसी को देखा यहां पे अच्छा बाबा सॉरी अभी तो नहीं है ना अभी सिर्फ मैं और तुम मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ परो मिता लेकिन तुम इस सुबक्त यहां क्या कर रही हूँ मैंने तुमें डाक बंगले से निकलते हुए देखा तो मैंने सुचा मैं भी परो मिता कुछ ही दिनों की तो बात है अगर किसी को अभी शक हो गया तो सब खराब हो जाएगा तुम जाओ मैं हरिया से मिलकर आता हूँ यह क्या कर रह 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 अगर मदन कल तेर से नहीं मिला तो वो गया कहा है वो सब अपने को नहीं बाता है और आज रात आपका काम हो जाएगा ठीक दो बजे मैं उस दाग बंगले पर पहुंचाओगा ठीक है लेकिन एक बात का ध्यान रखना है हमारा कमरा कॉरीडोर के बाई तरफ है आज रात अपने घर का दर्वाजा खुला रखना साब लेकिन और तो कोई नहीं होगा वहां तुम उसकी शित्ता मत करो मैं भी किसी बाहने से बाहर निकल जाओंगा और घर के बाकी सबी लोग सो रहे होंगे लेकिन हाँ हमारा काम तो हो जाएगा ना फिकर मत करो साब आज की रात आपकी बीवी की जिंदगी की आफरी रात होगी तुम यह रखो तुम यह रखो तुम यह रखो सुम यह रखो वाल सुम यह रखो सुम यह रखो सुम हुआ इन्हों हुआ है झाल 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 क्या हुआ प्रिती तुम चिलाई क्यों और तुम बेयोश कैसे हो गई पुशकर मैंने एक बहुत ही भायानक ने जाना देखा मेरे तो मेरे तो होशी उड़ गए थे ऐसा क्या देख लिया दुम पुशकर यहां पे एक अंग्रेज और थी वो एक आदमी को मार रही थी अपनी दातों से उसकी नस्य काटके कि उसके सर पर हैवानी अच्छा ही हुई थी अंग्रेज और किसी को मार रही थी यह तुम क्या कह रही हो प्रीती जब हम सब यहां अभी कमरे में आये यहां पर तुम्मारे अलावा और कोई नहीं था पुशकर मेरी बातों का यखीन कर मैं सेच बोल रही हो सकता है वो अभ अगर मैंने ऐसा कुछ नहीं देखा होता तो फिर मैं बेहोश क्यों होती बेटी मैं यह तो नहीं जानती कि जो तुम कह रही हो वो साच है यह तुमारा ब्रह्म है पर इस मनूस जगह पर हम लोग स्यादा देर तक नहीं रुकेंगे लेकिन दादी जब तक मदन और रागव का पता नहीं चल जाता हम लोग यहां से कैसे जा सकते हैं देखो हम लोग कल तक मदन और रागव का इंतजार कर लेते हैं और अगर कल तक भी वो लोग नहीं आए तो हम लोग यहां से निकल चलेंगे कि और पुलीस को रिपोर्ट कर देंगे प्रिती अब तुम सोजाओ हो सकता है कि ठकान की वज़े से तुम्हारे दिमाग में ऐसी वैसी बातें आ रही हो तुम सोजाओ किसी को मेरी बात पर यकीन नहीं पर जो मैने देखा है वो मेरा वहम नहीं है कुछ न कुछ गडबर तो ज़रूर है राग हृवर मदन का यहां आते ही इस तरह गायब हो जाना रात को वो घुम्णुरों की आवाजे और जो मैने आज देखा आखे कौन थी वो यहां पर तो सा जानने की ना तो तुम्हें जरूरत है और ना ही कभी जानने की कोशिश करना पर यह चावी तो देखो, आजगल की चावी उसे कितनी अलग है ना? कौने? कौन है आरो मैं पुषकर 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 तुम्हें तुम्हें किसी ने देखा तो नहीं तुम बिल्कुल चिंदा मत करो सब सोरे थे अच्छा यह हर्या कहां रह गया पता नहीं कहां मर गया? मैंने खुद उसको पैसे देकर दो बजाने को कहा था लेकिन अब तु चार बजने वाले हैं जीक सुनकर तो ऐसा लगा जैसा हमारा कामी हो गया मगर वो नाकिन अब तक संदा है लेकिन अब ज्यादा देर नहीं आज की रात उसकी आखरी रात होगी वो कैसे? तुम बस मेरा प्लान ध्यान से सुनो तुम वो सफेड ड्रेस और घूंगरू पहन कर उसका दर्वाजा खटकडाओगी वो दर्वाजा खोलेगी वो दर्वा तुम कोरिडोर वाले रस्ते से होकर पालकनी में जाना आत्मा समझ कर वो तुमारा पीछा करेगी बस और फिर तुम उसको उस वक्त पालकनी से धक्का दे देना और फिर सब सुबा सोचेंगे कि उस आत्मा ने उसको मार डाला कि वह करेंगा मार्य कि आत्मा राला भीज्यू आत्मात्मा ये ठाम में जाथा guy छेए पालकनी देना उसकी मोला लाज़ा कि छावाबस भ Youtube कि वेए दो कि आत्मार् condition कि वेएई ये बसे आत्मार्य का hero LOC मार मुझ ए व रागा समय डागा झाल जो एक प्रशेम जो एकड़ मुझी झाल मार मुझी यह कि भंग झाल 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 पर उरस दुटांरी एज में एटे कि टाूज़क में अजय सेवाना ओर भाज़क कर दो दूना फिर भाराशव कर छोना सबूना कर दोना फुटता है लुटता है जा में पर पालता है तर आप में ने प्राहे हैं कि विरूयक convertि व्तang daytime квara कर दो left सुरू. मैं शुचंट अजो आए जो दो मैं फहिं पास निया नहाए जो आए एला की आए जू मैं फास नह्त नहाए जरका का तर नहाए प्लीज नहीं, मुझे मानने प्लीज, नहीं, नहीं, प्लीज मेरी पात्यों नहीं, कहां गई वो चाबी, यहीं तो थी लगता है, यह वही बंद दर्वाजे की जाबी है भाल, प्लीज, यहाथ, यहीं, कहां। दर्वेशपने अपलीज, यहाथले वहीं, कहां। इसकाल किसित और थे प्लीज, यहाथ लगता है कुंगरू लगता है ये कमरा किसी नाचने वाली का था लगता है ये से लाचने का भाली कि … ये लुरे की दिए की। इुर लुटे पुश्कर वो अंग्रेज आउरत के साथ 1945 65 साहल पुरानी तस्वीर तुम्हारी हीमत कैसी हो इस कबरे में आने की बाबा यह मेरे पती और इस औरत की तस्वीर यह सब क्या है पुश्कर तुम्हारे इस जनम का पती है और यह फोटो उसके पिछले जनम का है जब वो मेरी मालकिं मरलिन का पती था पिछली जनम का फोटो हाँ बात सन 1945 की है जब पहली बार मरलिन मेम साथ अपने पिता के साथ इस डाक बंगले में आये थी आप अगरे जनम के कुछी दिनों में उनि हमारा देश यहां के रिती सब इतने भाड़े कि वो दिल से मिल्दुस्थानी बन गए यहां तक कि हमारे देश के लोक निर्थ्य से भी वो इतना प्रभावित हुई कि उन्होंने खुद वो निर्थ्य एक मास्टर से सीखना शुट कर दिया और वो मास्टर कोई और नहीं बल्कि तुमारे इस जनम का पती पुश्कर था मारलिन मेम साब को पता भी नहीं चला कि कब वो उस मास्टर के इतने नजदीक आ गई कि उनका रिष्टा गुरू शिश्या का ना रहकर दो प्रेमियों का बन गया पिता के जाने के बाद जो खाली पन उनकी जिन्दगी में आया उसे दूर करने के लिए उन्होंने उस डांस टीचर से शादी कर ली पर उसने मेम साब से शादी सिर्फ उनके पैसों के लिए की थी तब से लेकर आज तक मरली मेम साब की आत्मा इस डाग बंगले में पढ़क रही थी अपनी मौत का बतला लेने के लिए और उसने बतला लिया भी जिस घुंगरूं से उसने उनकी जान ले थी एक दिन वही घुंगरू उसकी मौत का कारण भी बने लेकिन मरलीन ने पुष्कर से बतला ले लिया था ना तो फिर भी उसकी आत्मा मुक्त क्यों नहीं हो अब तक क्यों बटक रही है आत्मा इतनी असानी से मुक्त नहीं होती खास कर ऐसी आत्मा जिसे धोके और बेवफाई की चिंगारिया पल पल जलाती हो तो क्या वो पुष्कर से एक बार फिर बदला लेना चाहती है पता नहीं मालन चाहिए पिछली जनम में पुष्कर ने तुम्हारे साथ जो भी किया इस जनम में वो मेरे सुहाग है और मैं उनका बाल भी बाका नहीं होने दूगी परोमिता आखे कोलो परोमिता ये सब क्या हो गया परोमिता परोमिता तुम्हें चोड के नहीं जा सकती परोमिता पुष्कर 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 आखे कोलो परोमिता बड़ो मेता अचो परो मेता अच्छछ था शॉल्र कि वह तो ड़ो मेता है कि पर हुआ कि अच्छ पूछकर मैंने तुम्हें जो वह अंग्रेश आउरत के बारे में बताया था ना वो तुम्हारे पिछली जनल की भीवी है उसीने हमारी परोमेटा को मार डाला पूछकर हमें यहां से चले जाना चाहिए इससे पहले के वह तुम्हें ही मारते चेहरो यहां से बाग जाते बगवास मत किरो परोमेटा को किसी आद परे नहीं बल्गी तुमने मारा है तुमने क्या यह तुम क्या कह रहे हो पुछकर हाँ मैं असस कह रहा हूं बला मैं अपकी बहन को क्यों मारूंगी क्योंकि तुम्हें हमारे प्लैन के बारे में पता लग या था प्लैन कैसा प्लैन तुम्हें रास्ते से हटाने का प्लाइन क्या उसराग गाड़ी खराब नहीं हुई थी बल्कि मदल ने जानबूच कर खराब करवाई थी हमने एक खूनी को तुम्हारी सुपारी दी थी और इस डाग बंगले में तुम्हें मारने का प्लाइन मनाया था और वो आत्मा और कोई नहीं तुम्हारी अपनी बेन परोमिता है जो तुम्हें डराने के लिए सफेड रेस और गुंगरू में इस डाग बंगले में गूमा करती थी हमने सोचा था हमने सोचा था कि वो खूनी तुम्हें मार डालेगा और और सारा इसाम उस भीचारी आत्मा पर आजाएगा लेकिन तुम तो दो कदब आगे निकलिया तुमने तुमने परोमिता कोई बार दिया की मुझा तुम कोज तुम मुझे क्यूं मार देना चाहते थे मैं तुमसे कितना प्यार करती हूं पुश्कर नेहीं नहीं लेकिन मैं तुम्से प्यार नहीं करता, मैं परोमिता से प्यार करता था तो तुम्ने मुझ से शाधी क्यों की? तुम्हारी दौलत के लिए, क्योंकि तुम्हारे बापने सारी दौलत तुम्हारे नाम कर रखी थी और तुम्हारे मरने के बाद तुम्हारी सारी दौलत बेरी हो जाती और फिर फिर मैं कुछी-कुछी मैं कुछी-कुछी अपनी परोमिता के साथ चाहती कर लेता चंद रुपियों के लिए तुम मुझे मार देना चाहते थे माना तो तुम्हे अब ही होगा परो मिता का बदला मैं तुम्हे लेकर रहूंगा उसकार? जो मेरलीन के साथ होगा वो में प्रीटी के साथ नहीं होने दुनगी तुझे मर ना होगा एक बार फिर तुझे मर ना होगा परिटी, परिटी, आपया! परिटी, परिटी, जारे होगा परिटी, परिटी! पुझे, पुझे, लाग्ला, पुझे। क्या वा प्रिती? ममा! प्रिती? प्रिती?